नमस्कार दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप इस टीवी को अच्छे से देखिए कि इस टीवी का हालत कैसा है, क्योंकि इस टीवी को हमारे एक फ्रेंड ने कचरे वाला के पास से लेकर आया है, यानी कि जो कबाड़ी वाला होता है ना, उनके पास से लेकर आया है 300-400 रुपीज़ के अंदर। तो हमने इसको चेक करके देखा कि इसका मदरबोर्ड बैकलाइट बिल्कुल सही है, सिर्फ और सिर्फ इसका पैनल टूटा हुआ है। तो आज हम इस टीवी को रिपेयर करूंगा, फुल्ली 100% वर्किंग कंडीशन में लेकर आएंगे। तो कैसे हम लेकर आएंगे, चलिए इस वीडियो के अंदर आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं। सबसे पहले आप देख लीजिए कि ये LG का ओरिजिनल टीवी है। इसका मॉडल नंबर भी आपको दिखा देता हूं ताकि आपको पता चले। यहाँ पे 32LM576BPTC ये मॉडल नंबर है और ये एक एंड्रॉयड या स्मार्ट टीवी होने के कारण हम इसके अंदर जो पैनल लगा के इसको ठीक करके बेच भी सकता हूं और हमारे जो फ्रेंड है ना वो भी खुश हो जाएंगे जब इसको मैं 100% ठीक कर दूंगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं पीछे साइड को खोल के देखता हूं क्या ये वाकई में काम करेगा कि नहीं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमें कैसे पता चला है कि ये जो टीवी है इस टीवी का मदरबोर्ड बैकलाइट सही है, क्योंकि जब मैं इसको लाइन देकर चालू करा था, चालू करने के बाद मैंने देखा कि इसका बैकलाइट जल गया है, मतलब इसका मदरबोर्ड बिल्कुल तो सही है। जब स्टैंड बाय से कोई मदरबोर्ड मतलब रिलीज हो जाएंगे ना, तब आपको समझ लेना पड़ेगा कि उसका मदरबोर्ड बिल्कुल ओके कंडीशन में है। और हमको तो देखने ही मिल रहा था कि इसका बैकलाइट भी जल रहा है और स्पीकर सही है या नहीं, हमें जब इसके अंदर सारे कनेक्शन कर देंगे तब पता चलेगा। तो यहाँ पे देखिए SMPS power supply के साथ साथ मदरबोर्ड भी लगा हुआ है और हमें साफ साफ दिख रहा है कि इसके अंदर जो मदरबोर्ड लगा हुआ है वो मदरबोर्ड एंड्रॉयड के साथ साथ जो स्मार्ट टीवी के अंदर जो फीचर्स होते हैं ना, वो सारे के सारे फीचर्स मौजूद है। इसके अंदर यूट्यूब, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स सब कुछ चला पाएंगे। तो ये भी हम इसके अंदर जब चालू करेंगे, जब टेस्ट करेंगे, तब हमको पता चलेगा और आपको भी पता चलेगा। देखिए इसके अंदर सारे कुछ तो सही है, हमें सिर्फ इसका पैनल को बदलना है। तो पैनल को बदलने के लिए इसका साइड का फ्रेम है ना, इस साइड को फ्रेम का भी खोलना पड़ेगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका भी टीवी का अगर पैनल खराब हो चुका है तो आप हमारे दुकान पे आके अपना टीवी का जो डिस्प्ले है वो डिस्प्ले को चेंज करवा सकते हो। अगर आपको हमारे सर्विस सेंटर का या शॉप का लोकेशन चाहिए, गूगल पे जाके सर्च करिए दीप इलेक्ट्रॉनिक सर्विस सेंटर, तो वहां से आपको हमारा सर्विस सेंटर का जो एड्रेस है वो मिल जाएंगे। अब देखिए पैनल को बाहर निकलने के लिए सबसे पहले इसका LVDS connector को खोलना पड़ेगा और इसके अंदर जो पैनल लगा हुआ है वो BOE company का पैनल लगा हुआ है और हम इसके अंदर BOE company का ही पैनल डालेंगे, क्योंकि हमारे पास BOE, LG और CSOT ये तीन कंपनी का पैनल मौजूद है। तो हम लोग उसी टीवी के अंदर, जो टीवी के अंदर जिस टाइप का पैनल डाला हुआ रहता है उसी टाइप का पैनल डाल कर देता हूँ, बिल्कुल सेम टू सेम, ताकि हमें अच्छा खासा पिक्चर क्वालिटी देखने को मिले टीवी के अंदर से। अब देखिए ऊपर का जो टूटा हुआ डिस्प्ले था उसको हटाने के बाद इसके अंदर कुछ डस्ट रह गया था, तो डस्ट को हमने क्लीन कर लिया हूँ। और डस्ट को क्लीन करने के बाद हम क्या करेंगे कि इसका बैकलाइट चला के देख लेता हूँ कि यहाँ पे देखिए बैकलाइट बिल्कुल 100% ओके है, तो हम लोग इसके अंदर नया पैनल को डाल सकता हूँ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे।
तो यहाँ पे हमारा नया पैनल डाला हुआ है या रखा हुआ है, तो मैं यहाँ से पैनल को उठाता हूँ हमारा पैनल रिमूविंग टूल की मदद से, और यही वाला टूल को इस्तेमाल करता हूँ पैनल को निकालने के लिए। अच्छा वाला जो पैनल होता है, और आप लोगों को पता होगा कि जब टीवी का बैकलाइट खराब हो जाती है तब भी हमारे को पैनल के ऊपर विशेष सेफ्टी का ध्यान में देना होता है, नहीं तो पैनल टूटने का चांसेस रहता है। और बहुत सारे टेक्नीशियन टूट भी देता है या तोड़ भी देते हैं पैनल को, तो उसको नुकसान हो जाती है। तो वो चीज़ हमें ध्यान में रखना होता है। तो यहाँ पे देखिए हमें पैनल को सही सलामत बिठा दिया हूँ। अब हम क्या करेंगे कि इसके पीछे एक प्रोटेक्टिव फिल्म दिया रहता है, उस फिल्म को मैं हटा लेंगे, क्योंकि पीछे साइड का जो प्रोटेक्टिव फिल्म हटाएंगे तो हमें पिक्चर क्वालिटी भी मस्त देखने को मिलेंगे और जो पैनल का लाइफ है ना वो भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इसलिए हम धीरे धीरे करके इसका सारे जो रिफ्लेक्टर फिल्म दिया हुआ है, रिफ्लेक्टर तो नहीं है, ये प्रोटेक्टिव फिल्म एक्चुअली, क्योंकि जब नया कंडीशन में पैनल रहता है तो उसको उठाने में या डालने में या एक जगह से दूसरे जगह या एक बॉक्स के दूसरे बॉक्स में डालने में आसानी हो जाए, और थोड़ा बहुत इस तरह का अगर स्क्रैच स्क्रैच आ जाए तो ये जो फिल्म के मदद से वो प्रोटेक्टिव रहे, इसलिए इस फिल्म को लगाया जाता है। हमने प्रोटेक्टिव फिल्म को हटा दिया हूँ। अब इस पैनल को एकदम सही जगह पर बिठा देता हूँ। और बिठाने के समय आपको जो सबसे ज़्यादा ध्यान में देना होता है कॉर्नर। मैं हर एक वीडियो के अंदर आपको बताता हूँ, चाहे वो मैं टीवी का पैनल चेंज कर रहा हूँ या इसका बैकलाइट चेंज कर रहा हूँ, अगर कॉर्नर थोड़ा सा भी उठा हुआ रहेगा तो आपका पैनल टूट जाएगा और आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। इसलिए जब आप पैनल के उठाने के बाद बैकलाइट को रिप्लेस करके दोबारा पैनल को बिठाओगे, उस समय भाई आपको पैनल का कॉर्नर पर विशेष ध्यान में देना होगा, या अगर नया पैनल डाल रहे हो उस समय भी आपको पैनल के कॉर्नर पर विशेष ध्यान में देना होगा ताकि ये उठा हुआ ना रहे। अब हमने चारों तरफ कॉर्नर को देख लिया हूँ। अब मैं इस पैनल रिमूविंग टूल को बाहर रख देता हूँ और बाहर रखने के बाद हम इसका जो साइड का फ्रेम दिया हुआ था उस साइड का फ्रेम को लगा देता हूँ। और साइड का फ्रेम को लगाने के बाद इसके अंदर जो टिकॉन दिया हुआ रहता है उस टिकॉन को हम कनेक्शन करेंगे। कई बार हमने देखा है कि टिकॉन को लगाने के बाद क्या होता है कि उसका पिक्चर अच्छे से नहीं देखने को मिलता है, कई बार उल्टा पिक्चर देखने को मिलता है, कई बार हमें मैपिंग फॉल्ट देखने को मिलता है। तो वो कैसे सॉल्व होता है मैं आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। अगर इस टीवी के अंदर डालने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम आएंगे तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा लाइव प्रैक्टिकली कि कैसे उसको सॉल्व किया जाता है। अभी फिलहाल के लिए मैं इस फ्रेम को लगा देता हूँ और फ्रेम को लगाने के बाद मैं इसके अंदर पहले चालू करके दिखाऊंगा। चालू करने के बाद हमें क्या पता चला कि इसके अंदर पिक्चर बन रहा है कि नहीं, तभी हमें पता चल जाएंगे। तो हमने इसके अंदर जो फ्रेम था फ्रेम भी सेट कर लिया हूँ। अब बारी आते है कि इसका जो भी कनेक्शन करा हुआ था, खास करके इसका सेंसर और सेंसर के साथ साथ इसका जो पैनल का पीसीबी था वो पैनल का पीसीबी को हमने कैसे सेट करा हूँ आप देख लीजिए, क्योंकि ये छोटे छोटे चीज को हमें ध्यान में देना होता है। अब इसके अंदर हम क्या लगाएंगे, इसका LVDS cable. और LVDS cable लगाने से पहले आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में देना होगा कि यहाँ पे ये जो टिकॉन बोर्ड हमें इस पैनल के साथ मिला है तो इस पैनल के साथ टिकॉन को कनेक्शन कर लेंगे। तो ये जो फ्लेक्स केबल आप देख रहे हो, फ्लेक्स पत्ता, ये भी आपको पैनल के साथ ही मिलेगा। उसके साथ ही साथ जो टिकॉन है ना, ये भी आपको पैनल के साथ ही मिलेगा। तो हम यहाँ पे इस तरीके से लगा दिया हूँ। और लगाने के बाद जो LG TV होता है ना, तो LG TV के अंदर अगर आप LG का पैनल लगाओगे और आप उसके बाद जो BOE का पैनल मिलता है तो दोनों का कनेक्शन सेम टू सेम होता है। तो इसलिए हमें कोई भी LVDS cable को चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप यहाँ पे लगा सकते हो। अब यहाँ पे हमने तो LVDS cable को लगा दिया हूँ। अब लगाने के बाद यहाँ पे ये फिक्स हो जाएंगे और फिक्स हो जाने के बाद हमको मतलब इस टीवी को असेंबल कर देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर जो भी कंटेंट चलाएंगे बहुत ही अच्छे से हम देख पाएंगे। अब हम क्या करेंगे कि इस LVDS cable को और ये जो टिकॉन है ना, इस टिकॉन को हम यहाँ पे फिट कर देंगे बॉडी के साथ। क्यों बॉडी के साथ कर देंगे? अगर इस तरीके से खुला छोड़ देंगे तो क्या होगा कि जब इस टीवी को हम लोग उठाएंगे तो ये इधर उधर जाने का चांसेस रहता है। इसलिए डबल साइडेड टेप के मदद से हम इस टिकॉन बोर्ड को बॉडी के साथ अटैच कर देंगे। और ये जो आप टेप देख रहे हो ना, इस टेप का एक खासियत यह है कि ये हीट प्रोड्यूस, अगर ज़्यादा हीट हो जाएंगे तो ये अपने हिसाब से बॉडी के साथ ट्रांसफर कर देंगे और ये कभी छूटेगा नहीं। तो इसलिए हमने दो पर्पस के लिए इस टेप को इस्तेमाल करता हूँ, एज ए हीट रेजिस्टेंस भी काम करेगा और दूसरा ये छूटेगा भी नहीं कभी। अभी इसके अंदर मैं लाइन देता हूँ, लाइन देने के बाद देखता हूँ कि इसके पैनल के अंदर कोई भी प्रॉब्लम या कुछ भी देखने को मिल रहा है कि नहीं। यहाँ पे देखिए लाइन को देने के बाद यहाँ पे चालू होगा कि नहीं हमें पता चलेगा। यहाँ पे स्टैंड बाई का जो LED है हमें देखने को मिल रहा है। अब इसको स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ और स्टैंड बाई से रिलीज करने के बाद क्या इसके नज़ारा हमें देखने को मिलता है, चलिए देख लेते हैं। अभी हमारे सामने यहाँ पे चालू तो हो गया है और यहाँ पे देखिए लिखा भी आ गया प्रेस मेनू या press and hold TV off। यहाँ पे देखिए सारे फीचर्स आ चुका है। और जो हमें सबसे ज़्यादा दिक्कत मिलता है नया पैनल को डालने के बाद, वो पिक्चर उल्टा देखने को मिलता है। लेकिन इस पैनल को डालने के बाद देखिए हमें पिक्चर बिल्कुल सीधा देखने को मिल रहा है। अभी टीवी को उल्टा करके रखा हुआ है इसलिए आपको उल्टा पिक्चर दिख रहा है, लेकिन इसका जो मेन चीज़ें होता है ना वो बिल्कुल सही है। और इसके अंदर हमें ना ही कोई भी किसी भी तरह का जो मैपिंग का फॉल्ट हमें देखने को मिलता है वो भी नहीं है। हमारा टीवी ठीक हो चुका है, कवरी वाला से टीवी लेकर आया था, अभी टीवी एकदम बिल्कुल 100% ओके हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपका कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द किया जाएगा।